नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि आज 10 जनवरी है, आज विश्व हिंदी दिवस है। विश्व हिंदी दिवस की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ। हम सभी को बड़ा कन्फ्यूजन रहता है कि 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस तो फिर 14 सितंबर को क्या होता है। 14 सितंबर को मैं बता देना चाहूँगा कि 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस होता है, यानी हिंदी दिवस जिसे हम सिर्फ हिंदी दिवस भी कहते हैं, और 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस होता है। तो हम जान लेते हैं विश्व हिंदी दिवस के बारे में। विश्व हिंदी दिवस का उद्देश्य हिंदी का प्रचार प्रसार करना तथा हिंदी को राष्ट्रीय भाषा के रूप में पेश करना होता है, यानी अंतर्राष्ट्रीय भाषा के रूप में पेश करना होता है। इसे विदेशों में भारत के दूतावास बड़ी धूमधाम से यानी विशेष रूप से मनाते हैं। हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए विश्व हिंदी सम्मेलनों की शुरुआत हुई। प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन 10 जनवरी 1975 को नागपुर में आयोजित हुआ था। हमारे देश के पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह सन 2006 में 10 जनवरी को घोषणा किया कि 10 जनवरी को हम प्रत्येक वर्ष विश्व हिंदी दिवस के रूप में मनाएँगे। उसी दिन से हम लोग मनाते आ रहे हैं। तो चल अब हम जान लेते हैं राष्ट्रीय हिंदी दिवस के बारे में। राष्ट्रीय हिंदी दिवस यानी जिसे हम सिर्फ हिंदी दिवस भी कहते हैं, उसे हम 14 सितंबर को मनाते हैं, क्योंकि 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारे देश में, देश के भारतीय संविधान में हिंदी को राजभाषा का दर्जा दिया गया था। यह संविधान के भाग 17 में अनुच्छेद 343 के एक में वर्णित है। राष्ट्रीय राष्ट्रभाषा प्रचार समिति वर्धा के अनुरोध से उन्नीस सौ तिरपन से हम लोग इसे राष्ट्रीय हिंदी दिवस यानी हिंदी दिवस के रूप में मनाते आ रहे हैं। तो दोस्तों, करिए कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा। Thank you so much. Please like, share and subscribe अवश्य करें।